हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत करता हूं मैं आपके अपने चैनल। जैसा कि हमने maths में क्लास नाइन्थ के लिए 13.2 एक्सरसाइज के फर्स्ट से लेके फिफ्थ क्वेश्चन तक का सॉल्यूशन दिया, आज उसी में हम आगे सॉल्व करने वाले हैं question नंबर सिक्स में, जिसमें आपको सबसे पहले दे रखा है द curve surface area, यानी कि आपका c s a जो दे रखा है c s a of cylinder या सिलेंड्रिकल पिलर कह लें आप, वो दे रखा है आपका 4.4 मीटर स्क्वायर। साथ में जिसकी रेडियस दे रखी है हमें क्या, radius of cylinder 0.7 मीटर। अब हमसे पूछा गया है इसकी हाइट, यानी कि height of cylinder क्या होगी। तो अब c s a, c s a का मतलब है 2 पाई आर एच, जिसकी वैल्यू हमें दे रखी है कितना, 4.4 मीटर स्क्वायर। अब देखिए 2 into twenty two upon seven into radius आपको दे रखी है कितना, 0.7 into height equals to 4.4। यहां से हमने डेसिमल को रिमूव किया तो नीचे 10 आ गया, 7 से 7 कैंसिल कर दिया, तो ये वैल्यू कुछ इस तरीके से हो गई 4.4 इंटू 10 अपॉन 2 इंटू 22, इस तरीके से। तो देखिए डेसिमल को रिमूव किया तो यहां 0 आ गया, 0 से ये 0 कैंसिल हो गया, 2 से 22 टाइम पे और 22 से 22 वन टाइम पे, यानी h की वैल्यू आ गई कितना, 1 मीटर, यानी कि उस cylinder की हाइट हो गई हमारी 1 मीटर। आइए देखते हैं इसके बाद सेवेंथ क्वेश्चन। चलिए देखते हैं सेवेंथ क्वेश्चन। सेवेंथ क्वेश्चन में हमें दे रखा है क्या, the inner diameter of a circular well, यानी कि आपका एक वेल कुआं है जिसकी इनर डायमीटर 3.5 मीटर दे रखी है और ये आपका 10 मीटर यानी 10 मीटर गहरा है, यानी इसकी हाइट 10 मीटर है। अब देखिए इनर का मतलब क्या हो गया, यानी कि जिस जगह पे इसको बनाई गई होगी, यानी ये बाउंड्री जो होगी उसकी भी तो कोई थिकनेस होगी। अब उस थिकनेस को हमें नहीं देखना, हमें तो सिर्फ अंदर का पार्ट देखना है। तो अंदर यानी कि आपका diameter, diameter of circular well, यानी कि आपका सर्कुलर वेल ये है 3.5 मीटर, यानी कि अगर हम इससे रेडियस निकालेंगे तो 3.5 अपॉइंट टू हो जाएगा। डेसिमल को हटाया तो यहाँ पे आपका 20 हो गया, 5 से कैंसिल कर दीजिए तो 5 सेवन जा 5 फोर जा, यानी 7 अपॉन फोर मीटर। हाइट हमको दे ही रखी है कितना, 10 मीटर। अब पहला पार्ट है इसका, फर्स्ट पार्ट, जिसमें हमसे पूछा गया है find the inner curve surface area. तो देखिए inner CSA, inner CSA of circular well, ये हो गया हमारा कितना, टू पाई आर एच, यानी कि two into twenty two upon seven, radius आपका seven upon four into height, height आपका टेन, सेवन से सेवन कैंसिल हुआ, टू से फोर टू टाइम पे, टू से ट्वेंटी टू इलेवन टाइम पे, यानी वैल्यू आ गई हमारी वन वन जीरो मीटर स्क्वायर। अब इसी का सेकंड पार्ट, सेकंड पार्ट में हमें दे रखा है कि अगर इस वेल को अंदर से प्लास्टर किया जाए, यानी इसको प्लास्टरिंग, प्लास्टरिंग करने का जो खर्चा दे रखा है, रेट ऑफ प्लास्टरिंग, <clears throat> प्लास्टरिंग दे रखा है हमें रुपीज फोर्टी पर मीटर स्क्वायर, यानी कि एक मीटर स्क्वायर प्लास्टर करने का खर्चा आता है चालीस रुपए। तो इसके अगर इनर c s a को अगर हम प्लास्टर करेंगे तो उसका खर्चा क्या होगा, यानी कि आपका कॉस्ट बनी, total cost of plastering, plastering the well, वो हो गया हमारा वन वन जीरो इंटू फोर्टी, यानी कि चालीस रुपए के हिसाब से उसके टोटल एरिया को मल्टीप्लाई किया। तो देखिए ग्यारह चौक चवालीस, दो जीरो आ गए रुपीस, यानी कि चार हजार चार सौ रुपए उस कुएं को प्लास्टर करने में खर्च होंगे। आइए बढ़ते हैं इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो चलिए देखते हैं आज का हमारा एट्थ क्वेश्चन। एट्थ क्वेश्चन में दे रखा है in a hot water heating system the length of a radiating pipe, या ये समझ लें कि जिस पाइप के थ्रू पानी गर्म होता है, यानी सरफेस को गर्म किया जाता है, उसकी length, उसकी length हमको दे रखी है कितना, ट्वेंटी एट मीटर, इस तरीके से। अब हमसे कहा गया है कि उसकी जो डायमीटर है, डायमीटर वो है हमारा कितना, फाइव सेंटीमीटर। अब हमसे कहा गया है कि इसके कुल रेडिएटिंग सरफेस का एरिया क्या होगा, यानी हमसे रेडिएटिंग, रेडिएटिंग surface area पूछा गया है। अब मैं बात करता हूं इसकी, तो देखिए आपने देखा होगा घर में केटल, केटल जो पानी गर्म करती है ठंडी के दिनों में, उसमें क्या होता है कि उसकी जो रेडिएटिंग सरफेस होती है, रेडिएटिंग सरफेस उस चीज के लिए कहा गया है जो आपका पानी गर्म करती है, वो होती है आपकी ये वाली सरफेस, क्योंकि यही होती है जो गर्म होती है और साइड से पानी को बॉईल करती है। एक तो ये हो गई, ठीक है। दूसरा, दूसरा आपने देखा होगा कि उसके जो वायर होते हैं, रेडिएटिंग सरफेस होती है, वो उसके बेस पर भी फैली होती है, यानी कि सिर्फ बाउंड्री से पानी गर्म नहीं होता, नीचे से यानी केटल का जो बॉटम होता है वहां से भी पानी गर्म होता है, और इसके ऊपर जो ढक्कन बना होता है, बस ये एक जगह होती है जिससे पानी गर्म नहीं होता। यानी कि अगर हमसे कहा जाए इसकी रेडिएटिंग सरफेस क्या है, तो रेडिएटिंग सरफेस में आपको ये इनर c s a निकालना है और ये जो आपका सर्कुलर बेस है आपको इसका एरिया निकालना है। तो रेडिएटिंग सरफेस का मतलब हो गया कि CSA of cylindrical pipe plus area of circular बेस, यानी आपको बेस का एरिया निकालना है। अब इसका CSA निकाला तो हो गया 2 पाई आर एच प्लस, और सर्कल का एरिया निकालेंगे तो वो हो गया हमारा पाई आर स्क्वायर, इस तरीके से। अब देखिए ये आपका मीटर में है, ये आपका सेंटीमीटर में है, तो इसको हमने किया क्या, फाइव अपॉन हंड्रेड किया, यानी कि ये आपका आ गया जीरो पॉइंट जीरो फाइव, ठीक है, मीटर में आ गया मीटर। अब ये आपकी डायमीटर ही तो दे रखी है, रेडियस बनाया तो zero point zero five upon two किया, डेसिमल को रिमूव किया, दो जीरो आ गए, यानी कि ये बन गया आपका फाइव अपॉन टू हंड्रेड, कैंसिल किया तो फाइव से फोर जा जीरो, यानी कि वन अपॉन फोर्टी इसकी रेडियस हो गई। अब टू, अब पाई है तो पाई को हमने कॉमन लिया और इसको टू इंटू आर की जगह पे आपका आ गया कितना one upon forty into H आपका हो गया कितना ट्वेंटी एट, इस तरीके से, प्लस आर स्क्वायर यानी कि one upon forty into one upon forty, इस तरीके से। अब देखिए क्या, इस पाई की चलिए वैल्यू को ही पुट कर लेते हैं, तो ट्वेंटी टू अपॉन सेवन ये हो गया। इसको सॉल्व किया ट्वेंटी टू अपॉन सेवन, इधर ये हो गया आपका कितना, टू से इसे कैंसिल किया ट्वेंटी टाइम पे, और फोर से इसे कैंसिल किया फोर फाइव जा, फोर से कैंसिल किया फोर सेवन जा, ठीक है, सात चौक अट्ठाईस ये हो गया, यानी आपका बना कितना seven upon five plus one upon sixteen hundred, इस तरीके से, ठीक है। अब चलिए इनको आगे सॉल्व करते हैं, तो ट्वेंटी टू अपॉन सेवन इसका एलसीएम लिया आपका सिक्सटीन हंड्रेड ही आएगा, फाइव से किया, फाइव से फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फाइव टू जा जीरो, ठीक है, ये निकल के आया। अब सेवन की मल्टीप्लाई की तो सेवन जीरो जा सेवन टू जा फोर्टीन का फोर वन कैरी हुआ, सेवन थ्री जा twenty one, twenty two plus one, ये आ गया इस तरीके से। अब इसको सॉल्व किया तो देखिए ये हमारा बना कितना ट्वेंटी टू अपॉन सेवन इंटू ये हो गया आपका two two four one upon sixteen hundred, इस तरीके से। चलिए अब इसको कैंसिल करके देखते हैं, सात यहाँ इक्कीस, सात दूनी चौदह, यानी कि ये कैंसिल नहीं होगा, तो आगे बढ़ते हैं। इसे कैंसिल किया टू से, ये हो गया इलेवन टाइम पे, टू से ये कैंसिल किया एट हंड्रेड इस टाइम पे। तो देखिए इसको मल्टीप्लाई किया, ये हुआ हमारा इलेवन वन ज़ा इलेवन, वन कैरी हुआ, इलेवन फोर ज़ा फोर्टी फोर और वन फोर्टी फाइव, फोर आया, इलेवन टू ज़ा ट्वेंटी टू और फोर ट्वेंटी सिक्स, टू आया, इलेवन टू ज़ा ट्वेंटी टू और two twenty four upon seven eight ज़ा फिफ्टी सिक्स, जीरो जीरो। इनको कैंसिल किया तो ये हमारा आया निकल के फोर पॉइंट फोर मीटर स्क्वायर, यानी कि आप कह सकते हैं कि उसकी जो टोटल रेडिएटिंग सरफेस है, यानी पाइप की टोटल रेडिएटिंग सरफेस है, वो है हमारी फोर पॉइंट फोर मीटर स्क्वायर। आइए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए शुरू करते हैं हमारा नाइन्थ क्वेश्चन, जिसमें हमें दे रखा है दो पार्ट, और जिसमें फर्स्ट पार्ट हमें दे रखा है क्या, find the lateral and the curved surface area of a cylindrical tank whose diameter is diameter.
जिसकी दे रखी है कितनी, 4.2 मीटर। अगर मैं रेडियस की बात करूं तो ये हो जाएगी आपकी 4.2 अपॉइंट 2 कैंसिल किया तो 2.1 मीटर। हाइट की बात करें तो वो दे रखी है हमें 4.5 मीटर। हमसे कहा गया c s a बताइए, तो c s a of cylindrical pipe या टैंक ये हो गया हमारा कितना, 2 पाई आर एच, यानी कि 2 into twenty two upon seven into two point one into four point five, इस तरीके से। तो देखिए इसको यहां से रिमूव किया, 10 आ गया, 7 से इसे कैंसिल किया, 3 टाइम पे डेसिमल को रिमूव किया, यहां 10 आ गया, 5 से किया 5 टू जा, 5 से किया 5 नाइन जा, 2 से आपका ये कैंसिल हो गया, यानी वैल्यू बनी हमारी 22 into three into nine upon ten. अब इनको मल्टीप्लाई किया, ये आपका बना 66, और 9 से इसको मल्टीप्लाई किया तो देखिए नाइन सिक्स जा फिफ्टी फोर का फोर, फाइव कैरी हुआ, नाइन सिक्स जा फिफ्टी फोर और फाइव फिफ्टी नाइन अपॉन टेन, काटा डेसिमल आया, यानी 59.4 मीटर स्क्वायर। ये था इसका c s a। चलिए बात करते हैं इसके सेकंड पार्ट की। चलिए देखते हैं इसका सेकंड पार्ट। इसमें हमसे कहा गया how much steel actually use if one upon twelve of the steel is wasted. यानी कि आप बात को समझिएगा, वो ये कहना चाहता है कि टैंक को बनाने में कितनी स्टील का यूज हुआ है। तो पहली चीज, जिस टैंक को बनाया गया है, टैंक जब बनेगा तो वो हॉलो cylinder नहीं होगा, वो क्लोज cylinder होगा। यानी पहले तो आपको चाहिए क्या, उसका TSA, TSA of cylindrical tank, ठीक है। ये यानी कि ये आपका हुआ, आपका हुआ 2 पाई आर ब्रैकेट में आर प्लस एच, ठीक है। अब इसकी जो वैल्यू होगी वो आपके 11/12, और मैं स्टील का एरिया मान लूं या स्टील मान लूं, वो आपकी कितनी है, एक्स मान लिया, ठीक है, इस तरीके से। यानी कहने का मतलब क्या, ट्वेल्व, वन बाई ट्वेल्व जो वेस्टेड है उसको अगर हटा दिया तो 12 में से 11 पार्ट ऐसे होंगे जो स्टील के उसमें एक्चुअली यूज हुए होंगे, यानी एक पार्ट ऐसा था जो वेस्ट हो गया था, इस तरीके से। वही तो उस टोटल TSA के बराबर आएगा। कहने का मतलब क्या कि एक स्टील जो टोटल खरीदी गई है वो आपकी 12 है, ठीक है, जिसमें से 11 यूनिट स्टील लग गई, यानी 1 यूनिट स्टील आपका काटने में, पीटने में, बनाने में वेस्ट हो गया। तो इसका TSA उस 11 पार्ट के ही तो इक्वल रहेगा, इस तरीके से। ओके, अब ये देखिए 2 इंटू रेडियस 22/7, रेडियस हमें दे रखी थी कितनी, 2.1 जो अभी हमने फाइंड की थी, फिर ये हो गया 2.1 प्लस 4.5 इस तरीके से, और ये आपका 11/12 एक्स चलता रहा, ठीक है। इसको सॉल्व किया तो देखिए डेसिमल हटाया, 10 आया, 7 से कैंसिल किया, 3 टाइम पे ये हुआ आपका 44, 3 फोर ज़ा ट्वेल्व, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व और 13 अपॉन 10 इंटू इनको किया तो देखिए फोर टू सिक्स पॉइंट सिक्स, अपॉन में 10 इस तरीके से। चलिए इनको मल्टीप्लाई करते हैं, या एक काम करते हैं कि इसे मल्टीप्लाई करने से पहले इनको भी भेज देते हैं। तो देखिए x के लिए जब इसको भेजेंगे फ्रैक्शन को तो ये इधर जाके आपका इनवर्स हो जाएगा इस तरीके से, यानी 12 ऊपर 11 नीचे। 11 से इसे कैंसिल किया आपका 6 टाइम पे, ठीक है। अब ये वैल्यू आपकी बन गई कितनी, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, सिक्स थ्री ज़ा एटीन और वन नाइनटीन, वन कैरी हुआ, सिक्स वन ज़ा सिक्स और वन सेवन इंटू ट्वेल्व अपॉन हंड्रेड, इस तरीके से x की वैल्यू। अब इसको किया तो देखिए ट्वेल्व टू ज़ा ट्वेंटी फोर, ट्वेल्व टू ज़ा ट्वेंटी फोर का फोर, टू कैरी हुआ, ट्वेल्व नाइन ज़ा वन जीरो एट और टू वन जीरो टेन, यानी टेन इधर आया, इलेवन आपका कैरी हुआ, ट्वेल्व सेवन ज़ा बारह सत्ते चौरासी, एट्टी फोर, एट्टी फोर और इलेवन किया तो एट्टी फाइव आपका नाइन्टी फाइव, ये आ गया इस तरीके से अपॉन हंड्रेड, दो जीरो कैंसिल, दो के बाद डेसिमल, x की वैल्यू आ गई 95.04 मीटर स्क्वायर, यानी कि उसमें जो टोटल स्टील यूज हुई है दैट इज योर 95.04 मीटर स्क्वायर। ये था इसका सॉल्यूशन। चलिए बढ़ते हैं इसके बाद अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए देखते हैं इसके बाद आपका एक नेक्स्ट क्वेश्चन जिसमें हमें दे रखा है क्या, एक लैंप शेड। लैंप शेड यानी कि आप ये जो घरों में, अ, डिजाइनिंग लैंप होती हैं, टेबल लैंप होती हैं, उस तरीके से, जिसका शेड वाला पार्ट आपका इस तरीके से दे रखा है, जिसकी हाइट आपको कितनी दे रखी है 30 सेंटीमीटर और जिसकी डायमीटर है हमारे पास 20 सेंटीमीटर इस तरीके से। अब उसने कहा है कि इस लैंप शेड को पैक करते हैं, या आप ये समझ लीजिए कि डेकोरेटिव क्लॉथ से इसको डेकोरेट करते हैं, सजाते हैं। सजाते समय जिस कपड़े का या जिस कागज का यूज हुआ था उसमें मार्जिन छोड़ा गया, यानी 2.5 सेंटीमीटर इधर और 2.5 सेंटीमीटर इधर। समझिएगा, जब भी हम क्या करते हैं, जैसे मैं मान लूं कि ये मेरा फोन है, है ना, एप्पल आईफोन, आईफोन है, तो इस एप्पल आईफोन को क्या करता है, डेकोरेटिव, अ, कपड़े से कवर करता हूं या इसे पैक कराता हूं। तो जब कागज से इसको पैक किया जाएगा तो दोनों साइड में कागज एक्स्ट्रा छोड़ा जाता है जो इसके ऊपर वाले एरिया को ऐसे कवर कर सके। वही चीज यहां पे कि इस कागज को ऐसे रखा जो ये मुड़ के अंदर की तरफ इसको कवर कर सके, यानी 2.5 सेंटीमीटर आपका यूज हो रहा है अंदर के लिए। अब अंदर के लिए यूज हो रहा है 30 सेंटीमीटर लेंथ थी इस तरीके से, और 2.5 इधर छोड़ा, 2.5 इधर जोड़ा, तो यानी कि जो टोटल हाइट बनी आपकी, हाइट जो इसके, अ, क्लोथ की या कागज की बनी, हाइट ऑफ पेपर समझ लीजिए, पेपर की बनी, वो आपकी हो गई कितनी, 30 प्लस 2.5 प्लस 2.5, यानी कि आपका 35 सेंटीमीटर। डायमीटर हमें दे रखी है कितना, थर्टी, अ, ट्वेंटी सेंटीमीटर।
20 सेंटीमीटर, तो रेडियस हो गई 20 अपॉन टू यानी कि 10 सेंटीमीटर। अब क्योंकि वो आपका लैंप शेड हॉलो है तो सिंपल सी बात है c s a निकलेगा, C S A of cylindrical lamp shade. ये हुआ हमारा 2 पाई आर एच यानी कि 2 into twenty two upon seven radius 10 into height आपका दे रखा है कितना, हाइट हो गई हमारी 35। इस तरीके से 7 से इसे कैंसिल किया 5 टाइम पे ये हो गया आपका 44। अब 5 फोर ज़ा ट्वेंटी का 0, 5 फोर ज़ा ट्वेंटी और 2 22 इतना बना, एक जीरो ये आ गया सेंटीमीटर स्क्वायर। यानी कि जिस चीज को या जिस लैंप शेड को हमें कवर करना है उसके लिए हमें जो डेकोरेटिव क्लोथ चाहिए वो 2200 सेंटीमीटर स्क्वायर एरिया वाला चाहिए। ये था हमारा टेंथ क्वेश्चन का सॉल्यूशन। आइए बढ़ते हैं नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा इलेवेंथ क्वेश्चन। इलेवेंथ क्वेश्चन दे रखा है कि एक विद्यालय है जिसने अपने क्या किए 35 कॉम्पिटिटर को, आप लिखते चलिए क्या 35 कॉम्पिटिटर को क्या किया, पेन होल्डर बनाने के लिए एक कंपटीशन में बैठा दिया। जिस पेन होल्डर को बनाया जा रहा है, यानी जिस पेन होल्डर को बनाया जा रहा है उसकी जो रेडियस दे रखी है उसकी रेडियस 3 सेंटीमीटर है और उसकी जो हाइट दे रखी है दैट इज योर 10.5 सेंटीमीटर। अब चीज को समझिएगा, ये जो आपका पेन होल्डर बन रहा है ये आपका हॉलो है लेकिन इंक्लूडिंग बेस है, यानी इसमें बेस भी लगा हुआ है, नीचे का शिरा जुड़ा हुआ है। अगर बेस नहीं होगा तो आप ऊपर से पेन डालेंगे नीचे से निकल जाएगा, पेन डालेंगे निकल जाएगा। ऐसा पेन होल्डर नहीं चाहिए। रेडियस आपकी जो पेन होल्डर की दे रखी है वो है सेंटीमीटर और हाइट जो पेन होल्डर की दे रखी है दैट इज 10.5 सेंटीमीटर। अब हम इसका c s a निकालते हैं। <coughs> तो देखिए C S A of cylindrical, uh, pen holder, cylindrical pen holder, तो इसके लिए हमें जरूरी होगा क्या, 2 pi R H plus pi R square, क्योंकि नीचे जो सर्कुलर बेस है उसका भी एरिया लगेगा, यानी उसको भी शीट के कार्डबोर्ड के द्वारा बनाया जा रहा है। पाई कॉमन आया तो ये हुआ 2 इंटू आर आपका कितना दे रखा है 3 इंटू एच कितना है 10.5 इस तरीके से, प्लस रेडियस यानी कि 3 इंटू 3 ऐसे। पाई आपका 22 अपॉन सेवन हुआ इंटू ये हुआ आपका थ्री टू ज़ा सिक्स, सिक्स की मल्टीप्लाई करो तो ये हो गया आपका कितना 6, यानी सिक्स फाइव ज़ा थर्टी का 0, 3 कैरी हुआ, सिक्स जीरो का यानी 3 पूरा आ गया और सिक्स वन ज़ा सिक्स, सिक्सटी थ्री बना। ओके, प्लस आगे किया तो थ्री थ्री ज़ा नाइन इस तरीके से हुआ। इनको ऐड किया तो twenty two upon seven into नाइन और थ्री ट्वेल्व का टू, वन कैरी हुआ सेवन, सेवेंटी टू निकल आया सेंटीमीटर स्क्वायर। इसे हम आगे सॉल्व नहीं करते, क्यों वो मैं बताऊंगा। अब उस विद्यालय ने अपने 35 कॉम्पिटिटर को भेजा है और हर कॉम्पिटिटर को एक कार्डबोर्ड की शीट दी हुई है। इसका मतलब क्या हुआ, 35 कॉम्पिटिटर हैं तो कार्डबोर्ड की शीट भी आपकी कितनी हो गई, 35 हो गई। अब हमसे कहा गया है कि इनको बनाने में टोटल कितनी शीट का यूज हुआ है, यानी कि उस 35 कार्डबोर्ड की शीट से कितनी शीट का यूज कर पाए हैं बच्चे। तो अब अगर मैं बात करूं total sheet, total sheet of cardboard, cardboard use to make pen holder, use to make pen holder, तो ये हो गया जो एक का एरिया निकल कर आया है आपका, यानी कि 22 अपॉन सेवन इंटू सेवेंटी टू, उसकी इंटू कर दिया किससे, 35 से। इस वजह से मैंने इसको कैंसिल नहीं किया था क्योंकि 7 से आपका 35 अब यहां कैंसिल हो जाएगा और कैलकुलेशन हमारी इजी हो जाएगी। तो देखिए इसको किया फाइव टू ज़ा टेन, फाइव टू ज़ा टेन यानी इलेवन इंटू सेवेंटी टू, ये हुआ। 11 को 2 से किया, इलेवन टू ज़ा ट्वेंटी टू का टू, टू कैरी हुआ, इलेवन सेवन ज़ा सेवेंटी सेवन, सेवेंटी नाइन, एक जीरो और आ गया सेंटीमीटर स्क्वायर। यानी कि उन बच्चों ने 35 कॉम्पिटिटर ने आपका 7920 सेंटीमीटर स्क्वायर कार्डबोर्ड का यूज किया है ऐसे 35 पेन होल्डर बनाने में। ये था हमारा 13.2 का कंप्लीट solution. आपको ये solution कैसा लगा कमेंट्स करके जरूर बताइएगा। अगर आपका साथी कोई question है तो आप question नंबर या एक्सरसाइज नंबर और नेम डालकर हमें बता सकते हैं किस क्लास का है, क्लास मेंशन कर दीजिएगा। तो चलिए चलते हैं, मिलेंगे अगली वीडियो में नए टॉपिक के साथ, नई वीडियोस में, नए question के संग। तब तक के लिए बाय बाय।